आप सभी पशुपालक भाइयों का स्वागत है हमारे YouTube channel Paravet Sarvesh Pandey पर। दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं marcoprim bolus के बारे में कि इस बोलस का प्रयोग पशुओं के किस किस समस्या में किया जाता है और इसकी सही डोज क्या है। इन सभी प्रश्नों का जवाब दोस्तों आपको इस वीडियो में मिल जाएगा। दोस्तों, marcoprim पशुओं के लिए एक एंटीबायोटिक बोलस है जो मार्क इंडिया लिमिटेड द्वारा तैयार किया गया प्रोडक्ट है। यह एक सल्फा ग्रुप के कम्बिनेशन का बोलस है। अगर इसके कंपोजिशन के बारे में बात करें तो इसके प्रत्येक बोलस में दोस्तों ट्राईमेथोप्रिम 400 सौ एम जी, सल्फा मेथोक्साजोल 2 ग्राम मिलाया गया है। दोस्तों, सल्फा ग्रुप की एंटीबायोटिक की टॉक्सिसिटी से बचने के लिए sulpha plus trimethoprim combination therapy ज़्यादा प्रयोग में ली जाती है। जिस तरीके से आप इस बोलस में देख सकते हैं कि सल्फा मेथोक्साजोल के साथ ट्राईमेथोप्रिम मिलाया गया है। इसमें ट्राईमेथोप्रिम से कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है और काफ़ी असर करते हैं। दोनों के साथ होने से बैक्टीरिया पर अधिक असर होता है तथा अधिक प्रकार के बैक्टीरिया के खिलाफ प्रयोग होने से उपयोग बढ़ जाता है। यदि अकेली केवल सल्फामेथोक्साजोल ड्रग का प्रयोग करें तो यह बैक्टीरियोस्टेटिक एक्शन करती है, यानी बैक्टीरिया की वृद्धि सिर्फ रोकती है, और जबकि इसके साथ ट्राईमेथोप्रिम मिलने से, मतलब दोनों को साथ प्रयोग करें तो बैक्टीरियोसाइडल एक्शन होता है, यानी बैक्टीरिया को पूरी तरह से नष्ट करते हैं ये ये दोनों कॉम्बिनेशन। तो दोस्तों, इसलिए बोलस बहुत ही बेस्ट है। और इसमें एक अच्छी बात और है कि छोटे व बड़े पशुओं में अगर आप गलती से ओवरडोज भी दे देते हैं तो सल्फा के साथ साथ ट्राईमेथोप्रिम मिलने से मतलब इसकी कोई टॉक्सिसिटी नहीं होती है। अगर इन दोनों साल्ट को मिलाकर बात करें तो marcoprim एक co-trimoxazole bolus है। marcoprim के हर पत्ते में दोस्तों चार बोलस होते हैं। आइए बात करते हैं कि marcoprim bolus का उपयोग पशुओं के किस किस समस्या में कर सकते हैं। सबसे पहला है दोस्तों, अगर किसी भी पशु को डायरिया हो रहा है, यानी उसका गोबर पतला हो रहा है, दस्त हो रहा है, तो पशुओं में किसी भी प्रकार के डायरिया को रोकने के लिए आप marcoprim bolus का उपयोग कर सकते हैं। बहुत ही बेहतर रिजल्ट मिलता है। दूसरा है दोस्तों, अगर किसी भी पशु का घाव नहीं ठीक हो रहा है तो घाव को जल्दी ठीक करने के लिए आप marcoprim bolus का उपयोग कर सकते हैं। घाव के मामले में ये घाव को बहुत जल्दी हील करता है और बहुत ही इसका बेहतर रिजल्ट मिलता है। तीसरा है दोस्तों, अगर किसी भी पशु को बुखार हो गया है तो बुखार में आप जो भी अपने पशु को दवा देते हैं तो उस बुखार के दवा के साथ marcoprim bolus देने से अतिशीघ्र लाभ होता है और बुखार बहुत जल्दी ठीक होता है। चौथा है दोस्तों, अगर किसी पशु को सर्दी जुकाम या गले से संबंधित कोई भी समस्या हो, मतलब आपकी गाय, भैंस, भेड़, बकरी, किसी भी जानवर को अगर सर्दी जुकाम हो गया हो, छींक रहा हो, नाक के रास्ते लिक्विड बह रहा हो, तो सर्दी जुकाम या गले से संबंधित कोई भी समस्या हुई हो तो वहाँ पर भी आप marcoprim का उपयोग कर सकते हैं। marcoprim का सर्दी जुकाम और गले संबंधी किसी भी दिक्कत में बहुत ही बढ़िया रिजल्ट है। मिला जुला कर दोस्तों बात यह है कि marcoprim एक मल्टीपर्पज़ मेडिसिन है और अगर इसके सही डोज के बारे में बात करें तो अगर आपको बड़े पशु जैसे गाय भैंस में देना हो तो आप इसे दो बोलस सुबह, दो बोलस शाम दे सकते हैं। और अगर दोस्तों पड़िया या बछिया में देना हो तो एक बोलस सुबह, एक बोलस शाम आपको देना रहता है। और अगर दोस्तों पड़िया बछिया छोटी है, जैसे आपकी चार या पाँच महीने की या तीन महीने की है, तो आपको marcoprim का आधा बोलस सुबह, आधा बोलस शाम देना होता है। और अगर marcoprim को भेड़ बकरी में उपयोग करना हो तो marcoprim के एक बोलस में तीन खुराक बनाकर आप भेड़ बकरी को दे सकते हैं। बहुत ही इसका बेहतर रिजल्ट मिलता है।